ओके बच्चों, एक नया पेपर है एस Greenfields school का, ये Pre-board का है 2023 का, तो आज हम लोग इसी को सॉल्व करेंगे।
रिकॉर्डिंग सब वर्चुअल कैमरा होता है।
अ, चालू है ना? हाँ ठीक। तो देखो पहला क्वेश्चन देखो, the data type which specify that method does not return a value, void.
Void.
Void कौन सा?
D
B. Small में वॉइड होना चाहिए, बिल्कुल सही।
Sir single not.
उसके बाद the logical operator which is a unary operator also, single not.
Single not.
ये सिंगल not जो है, सिंगल यूनरी ऑपरेटर यानी सिंगल वेरिएबल के साथ भी यूज हो सकता है और लॉजिकल ऑपरेटर के साथ भी यूज होता है। स्कैनर क्या है?
Derived class.
Derived class है। कई बच्चे इसको रैपर क्लास इस टाइप का कुछ ना लगा दें, तो आप याद रखिएगा डिराइव्ड क्लास और कोई मिलती नहीं है, सिर्फ यही है स्कैनर वाली। फिर उसके बाद मेथड में यहाँ पर फिर से वही वाला, ये बहुत ज़्यादा आ रहा है, हैं? अब ये क्या कर देगा, जीरो दे देगा, और जीरो देगा, किसी की जीरो को पावर करोगे तो वन आ जाएगी, और वन और यहाँ पर ट्वेल्व आ जाएगा, one plus twelve thirteen, thirteen point zero इसका रिजल्ट आ गया, ठीक है।
One point zero.
मल्टीपल ब्रांचिंग स्टेटमेंट आपका स्विच केस हो गया, मल्टी ब्रांचिंग स्टेटमेंट आपके नोट्स में लिखाया गया है। उसका number of bytes occupied by the constant 45, तो यह इंटीजर है तो 4 बाइट लेता है इंटीजर, तो ठीक है आपका यहां पर ये 4 बाइट हो गया। उसका do while loop is exit control loop, तो यहां कौन सा है, B, exit control loop हो गया, ठीक है।
B.
फिर a method which the same name of a class, class से सेम तो कंस्ट्रक्टर हो जाएगा ना, और नो रिटर्न वैल्यू है, ठीक है, और विद आर्गुमेंट तो पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर हो जाएगा, पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर हो जाएगा, ठीक। ये आपके आंसर होगा इसके। उसके बाद फिर आपका रेस I N T है, उसमें ये ए स्टोर करोगे तो 65 के रूप में स्टोर होगा, ठीक है, और 65 ही आ जाएगा बस। कहाँ है 65, बी वाला, ठीक। उसके बाद the style of expressing single line comment, C, ठीक है। और method do, method to check whether character is a alphabet और नॉट, तो is, is letter, is letter A. और ध्यान रखना इसके बीच में कैरेक्टर ही लिखा होना चाहिए, कुछ और लिखा है तो गलत है, is letter. फिर उसके बाद the output of the double dot parse double, तो किसी भी नंबर को डबल में कन्वर्ट करा देगा, और इसमें इसको जब जोड़ दोगे तो ये फाइव फाइव टेन हो जाएगा, और सेवन और टू नाइन हो जाएगा, नाइन एक टेन, तो यानी सेवेंटी टू पॉइंट जीरो है, ओके 72.0 B आ गया, okay.
Seventy two point zero. B.
A method to convert a string to upper case letter, string के लिए कह रहा है method convert a string to upper case, तो इसमें ये कैरेक्टर वाला है, गलत है, ये टू अपर, ये तो गलत है, हाँ तो इसमें ये है, देखो
नहीं सर, स्ट्रिंग नहीं होगा।
में कुछ नहीं होता।
अच्छा हाँ, गोल वाले ब्रैकेट में कुछ नहीं होता, राइट, तो ये नन होगा, बिल्कुल सही। टू अपर केस होता है लेकिन ब्रैकेट में, कैरेक्टर वाले फंक्शन में तो होता है लेकिन स्ट्रिंग वाले फंक्शन में नहीं होता है, राइट। फिर मिसिसिपी, यहां पे जो है एस को ढूंढो और टी बना दो, तो एस आपके ये दो हैं और ये दो हैं तो इनको टी बना देंगे, और टू लोअर केस कर दो, लोअर केस भी कर देंगे।
Sir none.
Find the correct answer,
None.
Sir ए वाला।
Sir none.
देखो एम ठीक है, आई ठीक है, डबल एस डबल टी बन गया ठीक है, फिर आई ठीक है, डबल एस डबल टी बन गया ठीक है, फिर आई ठीक है, डबल पी ठीक है, आई ठीक है, तो ये पहला वाला हो गया।
ए वाला।
क्या सोच के क्या है?
कहाँ कहाँ पे हो? नहीं भाई देखो वो एस को टी बना दे और बाकी सब लेटर वैसे रहने और टू लोअर केस मतलब स्मॉल में कर दे, मैच नहीं कर पाए
Sir second से ही काउंट करना शुरू।
तुम <laughs> तुम्हारे लिए ही तो हमने वहां पे पूरा मैच कर लिया, नहीं तो हम इतना मैच थोड़ी नहीं करते। उसके बाद the process of binding data and method, कौन सा encapsulation, wrapping up of data and method is, हाँ सिंगल यूनिट, इनकैप्सुलेशन है ये।
क्या?
फिर the jump statement that is used to, uh, used inside the switch case construct to terminate the statement, break. Jump statement मतलब स्विच केस के अंदर ब्रेक।
ब्रेक।
कई बच्चे अभी भी कंफ्यूज हैं, उनको लगता है स्विच केस में कंटिन्यू भी लग सकता है, कंटिन्यू नहीं लगता। आप लोगों की जानकारी के लिए लूप में ब्रेक कंटिन्यू दोनों लगता है, स्विच केस में सिर्फ ब्रेक लगता है, और कंटिन्यू फंक्शन में भी नहीं लगता है कहीं, सिर्फ आपका लूप के अंदर लगता है इफ कंडीशन में। उसके बाद keyword to create an object, new keyword होता है रिस्पॉन्सिबल बी। देखो यहाँ बी वाले ऑप्शन ज्यादा सही हो रहे हैं। फिर method that accept a string without any space, तो नेक्स्ट होगा, नेक्स्ट, हाँ बी वाला, सारे बी सही हैं।
बी वाला। सारे बी है।
और wrapper class are available in package Java dot util, ठीक,
Java dot
सर लैंग नहीं होगा?
सॉरी ये यूटिल का है, लैंग होता है, हाँ वो स्कैनर क्लास कहा जाता तो यूटिल कहते हैं आप।
होता है।
फिर name the type of error that occurs, देखो इसमें कौन सी एरर आ रही है, मैथ डॉट एसक्यूआरटी में माइनस वाली वैल्यू बन रही है, माइनस वाली वैल्यू का स्क्वायर रूट निकलता नहीं है तो रन टाइम एरर इसको माना जाता है, रिजल्ट के रूप में नैन आता है, N A N, not a number. तो देखो नैन यहां है कहीं नहीं है, तो रन टाइम एरर इसको कंसीडर आप करेंगे। रन टाइम एरर होती है, आउटपुट में आपका नैन लिख के आता है खाली, किसी भी माइनस वाली वैल्यू का स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, क्यूब रूट निकलता है, स्क्वायर रूट नहीं निकलता है। हम्म अच्छा, इतनी जल्दीबाजी भी ना करना, कई बार ऐसा हो सकता है पता चला सिंटैक्स एरर ही है तो उसको देखा ही नहीं रही है, लेकिन हाँ ब्रैकेट ब्रैकेट का, लेकिन हम एम छोटा है या एस क्यू आर टी सही नहीं लिखा है।
ब्रैकेट वैकेट कुछ
सर दोनों अगर हो सर दोनों नहीं पहले वो
हम्म,
सिंटैक्स निकाल।
सिंटैक्स
अगर दोनों अगर हैं तो सिंटैक्स एरर पहले आएगी, उसके बाद रन टाइम की बात आती है।
पहले आएगी ये पहले कंपाइल होता।
हाँ, पहले कंपाइल होता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन का कंप्लीट। ये वाला एक अच्छा क्वेश्चन था जिसमें आपको याद होना चाहिए कि माइनस वाली वैल्यू का स्क्वायर रूट नहीं निकलता तो उसको रन टाइम एरर माना जाता है, वो नैन लिख के आता है, और नैन का मतलब नॉट आ नंबर।
क्या
ठीक, उसके बाद देखिए <clears throat> मैट डॉट सील, ए, ए, ए में सील माइनस वाली वैल्यू क्या, नो चेंज,
दो चीज
No change.
तो यहां भी यहां पर सिक्स पॉइंट माइनस में सिक्स पॉइंट जीरो कर देगा,
प्लस में एबीएस लगा है।
वो बाद में होगा ना, पहले मैट डॉट सील ये करेगा, फिर एबीएस मिलेगा तो ये प्लस में, यानी आउटपुट आपका यहाँ सिक्स पॉइंट जीरो हो जाएगा।
हाँ सर।
और मैक्स में देखो दोनों नंबरों में मैक्स आपका
Mean 14.74
बी
फोर्टीन आ जाएगा पॉइंट सेवन फोर।
फोर्टीन पॉइंट
और रिंट क्या करेगा, पॉइंट के बाद अगर फाइव से मिलता है तो आ, आ,
ऊपर कर देगा।
कम कर देगा।
फ़र्स्ट
सील जैसा वर्क करेगा, नहीं तो फ्लोर जैसा वर्क, तो ये सील जैसा वर्क करेगा। तो नहीं फोर्टीन पॉइंट सेवन फोर में आपका जब ये रिंट करेगा तो fifteen point
zero.
Zero.
Zero. और वो वाला फंक्शन बच्चा हम बार बार कह रहे हैं याद रखना, वो रिंट में होता है या राउंड में होता है कि आप अपर, जब आप मतलब सील वाला काम करवाएंगे तो अगर इवन वैल्यू आ रही है तो बढ़ाओ या ना बढ़ाओ, वो वो क्या है एग्जैक्टली याद रखना, हम भूल जाते हैं।
राउंड में इंटीजर।
सर वो जब जि- जिसमें इवन आ रहा होगा तो वही जाएगा, ऑड आ रहा होगा तो वो नॉर्मल देगा, और पॉइंट फाइव पर अगर इवन आ रहा होगा तो इवन देगा, मतलब इवन
अगर बढ़ाने पर अगर नंबर इवन आ रहा है राउंड में तो बढ़ा देगा रिंट, हाँ रिंट में, अच्छा रिंट में तो यहां पे इवन तो नहीं आ रहा है, ऑड आ रहा है।
हाँ। नहीं रेंट में। हाँ सर। सर बट वो पॉइंट सेवन है सर, फाइव में होता है, वो पॉइंट फाइव तक ही होता है। अगर फोर्टीन पॉइंट फाइव होता है तब वो होता है।
हाँ स्पेशली फाइव हो अगर, स्पेशली पॉइंट फाइव के बाद, पॉइंट के बाद फाइव अगर लगा हो तो रिंट फंक्शन क्या करता है कि इंटीजर पार्ट में अगर बढ़ाने पर, क्योंकि पॉइंट फाइव का मतलब बढ़ाना चाहिए, तो अब जैसे एग्जांपल ये है कि रिंट लिखा आपने, रिंट और ब्रैकेट में आपने सेवन पॉइंट फाइव लिख दिया, सेवन पॉइंट फाइव, तो अब यहां पे दूसरा एग्जांपल रिंट और यहां पे आपने सिक्स पॉइंट फाइव लिख दिया, तो अब यहां पर एट पॉइंट जीरो आएगा और यहां पर सिक्स पॉइंट जीरो आएगा।
हम्म। एट देगा। ये सिक्स देगा।
रीजन इसको अलग से लिख लेना, यही भूलोगे कि रिंट फंक्शन क्या करता है, पॉइंट से पहले वाली वैल्यू अगर पॉइंट फाइव स्पेशली पॉइंट सिक्स होता या फोर होता तो इससे कोई लेना देना है, फिर वो रिंट जैसा वर्क करता है, यानी सील फ्लोर जैसा वर्क करता है। तो फाइव दिया है तो पॉइंट से पहले वाली वैल्यू बढ़ाने पर, यानी सेवन से वो करेगा एट, तो अगर इवन वैल्यू आ रही बढ़ाने पर तब तो बढ़ाएगा, नहीं तो नो चेंज इंटीजर पार्ट में।
और अगर
ये तभी होगा जब
आप जैसे 6 से 7 बढ़ाएगा, 7 ऑड आ रहा है इसलिए नहीं बढ़ाया। ये 7 से 8 करेगा तो इवन आ रहा, ऑड आ रहा है इसलिए बढ़ा दिया, सॉरी इवन आ रहा है इसलिए बढ़ा दिया। और यहां पर ये आपका ऑड आ रहा था, 6 से 7 करते तो नहीं बढ़ाएगा।
तो मतलब ये ऑड को बढ़ाएगा, इवन को नहीं बढ़ाएगा।
हाँ ये भी कह सकते हो, नहीं ऐसे ना करो, हमने जो लैंग्वेज यूज की, बढ़ाते पर, बढ़ाने पर अगर ऑड आ रहा है तब तो बढ़ाएगा, बढ़ाने पर जो नया नंबर आ रहा है अगर वो इवन आ गया तो नहीं बढ़ाएगा।
अगर फाइव होगा तब।
सर इसके लिए पॉइंट फाइव होना जरूरी है।
अरे यार ये जो भी हम बोल रहे थे उल्टा बोल दिया, बढ़ाने पर अगर इवन आया तो बढ़ाएगा और बढ़ाने पर अगर ऑड आ रहा है तो नहीं बढ़ाएगा।
फिर कोड लिखते हुए इंसान ने क्या मतलब क्यों?
पता नहीं, ये तो ये सही बात है, हमको भी अच्छा नहीं लगा, ये कोई व्यवहार है तुम्हारा?
क्यों सर, सही बात है।
सब पार्शलिज्म।
पार्शियलिटी।
हाँ,
सर ये कब होगा जब पॉइंट फाइव या
स्पेशली पॉइंट फाइव के केस में है।
प्लस पॉइंट फाइव पॉइंट फोर पॉइंट नहीं।
हाँ, और पॉइंट अब जब 5 के अलावा जैसे ऊपर की वैल्यू हो, अगर रेंट में पॉइंट के अलावा पॉइंट फाइव के अलावा अगर ऊपर की वैल्यू हो तो सील जैसा वर्क करेगा, नीचे की वैल्यू हो तो फ्लोर जैसा वर्क करेगा। और पॉइंट जीरो में नो चेंज, ना माइनस वाली वैल्यू में ना प्लस वाली वैल्यू में, पॉइंट जीरो में किसी फंक्शन में कोई चेंज नहीं करना है। पॉइंट जीरो अगर है तो पहले से आउटपुट निकाल, निकालने के लिए। ओके, तो अब आप लोग आगे बढ़ें, हो गया बहुत। चलिए बताइए, देखिए यहां पर ये नेस्टेड बना दिया गया, रीराइट करना है। ओके, अच्छा, तो अभी दोनों निकल गए, नहीं निकल गए? हाँ दोनों निकल गए। तो इसका आउटपुट क्या है एक बार बता दो।
सर इसका है fifteen point zero.
fifteen Fifteen.
15.0।
15.0 आया इसका, और इसका कितना आया था?
Sir 6.0।
6.0। ठीक, अब देखिए आपका यहां पर रीराइट करना है तो जो वेरिएबल होते हैं डिक्लेयर करने वाले पहले डिक्लेयर कर देना चाहिए। जैसे स्ट्रिंग में
जी।
जी डिक्लेयर कर दिया आपने, उसके बाद इफ कंडीशन लगाई, इफ और marks, marks greater than equal to 90 है अगर, कर्ली ब्रैकेट खोला तो जी में आगरा आ जाए, आगरा आ जाए, और फिर इसको बंद किया। अब अगर कंडीशन फॉल्स होती तो एल्स इफ में जाते, एल्स इफ, और मार्क्स जो है अगर आपका ग्रेटर देन इक्वल टू 80 है तो यहां पर जी में बेंगलोर आ जाएगा
एल्स कानपुर।
और एल्स कानपुर।
सर, सर अगर एल्स के अंदर इफ और एल्स लगा दे सर तो सही है।
हम्म, बिल्कुल सही है।
ये हो जाएगा इसका कन्वर्ट करना। अब इसको हम कैसे बना पा रहे हैं? इसलिए बना पा रहे हैं क्योंकि टर्नेरी ऑपरेटर का हमें मालूम है कंडीशन ट्रू होगी तो इसमें आएगा, इसमें क्या वैल्यू है तो वैल्यू इसमें रिजल्ट में जानी चाहिए। कंडीशन फॉल्स होगी तो कोलन साइन में जाएगा, कोलन साइन में कंडीशन मिल गई, इसका मतलब उसका एल्स if लगा दो।
सर ये सिंगल लाइन स्टेटमेंट है तो इसमें ये
कर्ली ब्रैकेट ऑप्शनल है, ऑप्शनल है, लेकिन हमेशा याद रखना आगे बढ़ा के लिखना, एक टैब करेक्टर, छह करेक्टर, चार करेक्टर आगे बढ़ा के लिखना अगर कर्ली ब्रैकेट ऑन ऑफ नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल सीधी लाइन में लिखते ना चले जाना, ये गलत होता है।
वो काउंट
ओके, तो फिर नेक्स्ट, हाँ, डिफरेंस बिटवीन कंपेयर टू और इक्वल्स। तो याद करो कंपेयर टू जो है इंटीजर वैल्यू रिटर्न करता है, पहले रिटर्न टाइप के बारे में सोचो, compare to integer value return करता है, स्ट्रिंग और इक्वल्स जो है Boolean वैल्यू रिटर्न करता है, पहला डिफरेंस।
Boolean.
कंपेयर टू दो स्ट्रिंग्स में लेक्सिकोग्राफिकली कंपेयर करता है,
It compares the two strings
ए पहले कंपेयर किया फिर बी कंपेयर किया, इस तरीके से। अरे इस छोड़ो इसको, कंपेयर टू जो है ये दो स्ट्रिंग में less than greater than equal to not equal to सब चेक करता है, और इक्वल सिर्फ इक्वालिटी चेक करता है।
सर वर्ड वाइज बोल सकते हैं।
इक्वल्स दो स्ट्रिंग के अंदर सिर्फ इक्वालिटी चेक करता है, कंपेयर टू सब कुछ चेक कर लेता है, बस इतना लिखना है। उसके बाद जो है <clears throat> return type ends with Boolean, बहुत सही, बहुत जल्दी बता दिया तुमने बुलियन।
Boolean.
अच्छा जल्दी से डिस्कस करो, लिसन, स्ट्रिंग वेरिएबल में डिस्कस हो कौन कौन से फंक्शन बुलियन टाइप के वैल्यू रिटर्न देते हैं। एक तो आपका इक्वल्स हो गया, एक आपका कंपेयर नहीं, कंपेयर टू इंटीजर, हाँ एक इक्वल्स और इक्वल्स इग्नोर केस वो एक ही मान लो, और उसके बाद स्टार्ट्स विद और एंड्स विद, ये तीन ही फंक्शन बुलियन वैल्यू देते हैं।
Equals ignore case.
Is upper case
Is letter.
नहीं वो कैरेक्टर फंक्शन हो गए, हम स्ट्रिंग फंक्शन की बात कर रहे हैं तो वो कैरेक्टर फंक्शन हो गए, ठीक है।
और भी कुछ
और कैरेक्टर फंक्शन में जितने भी इज वाले हैं सब बुलियन देते हैं, जितने भी इज वाले, is letter, is digit, is letter और digit, is upper case, is lower case, सब बुलियन वैल्यू देते हैं। और बाकी कैरेक्टर के सब कैरेक्टर वैल्यू देते हैं, टू वाले, टू कन्वर्ट वाले, to upper case, to lower case.
Sir string में भी मतलब ये इंट में भी इसका यूज कर सकते हैं, जैसे हंड्रेड है तो 10.0
ना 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 <clears throat> अगर उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करा लें तो कर सकते हैं। अच्छा, टू टू अपर केस, ये कैरेक्टर वैल्यू अभी टू वाला कैर वैल्यू देगा कैरेक्टर का फंक्शन अगर है, और इज वाला बुलियन देगा।
कैरेक्टर बोलेंगे।
और देखो बाकी यहाँ सिंटैक्स एरर है कि जैसे सी बड़ा होना चाहिए, यहाँ पे कैर लिखा होना चाहिए ब्रैकेट के अंदर, ये सब चीजें होती हैं प्रॉपर सिंटैक्स में।
ठीक है, उसके बाद देखिए ये आपका एक एरे है जिसमें ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये वर्ड्स स्टोर है। अब यहाँ पे देखो ए एरे ऑफ जीरो पे क्या है, लखनऊ है, लखनऊ की लेंथ निकालो one two three four five six seven, seven length आ गई, greater than A of three, three पे क्या है one two three four five six seven, यहां भी सेवन है, यहां भी सेवन, दोनों सेवन, लेकिन ये देखने में छोटा लग रहा है। One two three four five six seven, हाँ से ये है भाई one two three four five six seven, ठीक। तो seven is greater than seven, condition false, तो यहाँ पे फॉल्स लिखकर आ जाएगा, फॉल्स।
Small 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 है।
Small.
हाँ ये स्मॉल ही है, हम ये कैपिटल ऐसे बनाते हैं,
अच्छा।
हाँ तो ठीक है वैसे लिख लो, उसमें क्या है, स्मॉल में फॉल्स आएगा। कीवर्ड सारे स्मॉल में होते हैं, सीधी बात।
ऐसा
हाँ उसके बाद जरा देखो ये एरे के फोर वाले बॉक्स पर कौन सा है, जीरो
जयपुर है जय।
जय।
थ्री फोर, तो जयपुर आ जाएगा। जयपुर के फोर इंडेक्स नंबर देखो जीरो वन
एक कम तोड़ता है
सर
Two two two
सर।
थ्री है।
तो
जीरो तो से थ्री लिखा है तो यानी टू तक, तो जीरो वन टू जय तोड़ देगा, जय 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 आ जाएगा भाई।
जय। जय।
ठीक, बहुत अच्छा। फिर बताओ write four any four keyword.
New this
हाँ सब इंपॉर्टेंट वाले बता रहे हैं, देखो जो हम कीवर्ड बता रहे हैं उनके बारे में ही क्वेश्चन आएंगे या आते हैं। तो आप जो है पॉपुलर कीवर्ड कौन से हैं, break,
continue
continue,
this
this,
new
static, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए बाकायदे, एग्जाम्पल एग्जाम्पल सब। और आपका एक कौन सा बोला था अभी,
वॉइड। Switch.
New new.
New, Switch, switch के बारे में कोई अलग से नहीं, वो कीवर्ड के रूप में नहीं यूज किया जा रहा है।
Switch.
multi branching statement.
हाँ मल्टी ब्रांचिंग स्टेटमेंट होता है। और कौन से कीवर्ड होते हैं बताओ जो थ्योरेटिकल, थ्योरेटिकल क्वेश्चन के रूप में पूछे जाते हैं।
Sir return. Sir return.
एक फाइनल कीवर्ड भी पूछा गया कई बार, फाइनल कीवर्ड।
हाँ फाइनल की बात।
ये मतलब जो लिखवाए दे रहा हूं मैं, ये आपको इनके बारे में जानकारी लेनी पड़ेगी कि इनका कुछ ना कुछ आएगा। हाँ वॉइड, वॉइड बहुत अच्छा, वॉइड
Null null तो कीवर्ड नहीं है।
ना वो नन आ, मतलब नल है कीवर्ड, लेकिन वो ज्यादातर यूज में नहीं मिलेगा। स्ट्रिंग या ऑब्जेक्ट की वैल्यू नल होती है।
Sir return.
रिटर्न, रिटर्न भी मिल जाएगा। चलो ठीक है, इतने बहुत है, जिसमें कि अगर इंपॉर्टेंट में देखें तो सबसे ज्यादा थ्योरी आपकी इन्हीं से मिलती है। सबसे ज्यादा थ्योरी जिनको टेक क्लिक किया है, सबसे ज्यादा थ्योरी इनसे मिलती है।
This
Break, this, static, new, final और वॉइड।
Sir तो सर आपने कहा था कि कल से वो स्टार्ट हो रही है।
हाँ हाँ थ्योरी,
हाँ
सर तो ये आपने कहा था उस बैच में, ये वाला बैच नहीं होगा?
इसमें तो पेपर प्रैक्टिस होगी, क्यों कंफ्यूजन हमने हम दोनों बात लिखी।
छः से सात। तो उसमें छः से सात हमने एम डब्ल्यू एफ सिखा दिया
हाँ
Sir आपने
था।
आपने पे की
एमडब्ल्यूएस वही वही इसीलिए
अच्छा
तभी तो सर।
सर मैंने कॉल किया था कि हमने
मैंने भी इसीलिए कॉल किया था खुद पूछ पूछा एम डब्ल्यू एफ।
हमने क्या लिख दिया?
दोनों आपने
एम डब्ल्यू एफ सर दोनों में एम डब्ल्यू एफ लिखा है आपने।
हाँ टी डी एस लिखा ही नहीं।
अरे यार ये गलत हो गया, ये पेपर प्रैक्टिस, अच्छा उसमें जब पेपर प्रैक्टिस बैच लिखा था तो तुमको 6 से 7 पता नहीं चल पाया था सर ने क्या गलती की है।
सर समझ तो गए थे बट
हाँ हाँ हाँ,
तभी आया सही यहाँ। नहीं तो कुछ बच्चे इसलिए तो ऑप्शन नहीं, ये भी हो सकता है।
मे बी, मे बी हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि 6 से 7 में तो 9th वाला बैच चल रहा है ना। ठीक है बच्चों, वीडियो बन रही है, थोड़ा सा जल्दी कर लेते हैं। हम जान गए थे कहीं ना कहीं गड़बड़ हुआ है। नमिता कौन है? तुम्ही ने फोन किया था?
हाँ सर उन्होंने कॉल किया।
हाँ, हमने इसको डांट दिया, हमने कहा मैसेज नहीं पढ़ती हो।
वही मैंने बोला आप मेरे को क्यों डांट रहे हो?
<laughs> ओके, तो देखो ये कीवर्ड हो गए, फिर आपका ये एरे है 0 1 2 3 4 5, ये वैल्यू है।
फाइव
सर पी पी वापस तो
अब लेंथ है तो 6 आ जाएगा, क्योंकि
सिक्स
सर एरर है ना पी तो तो कोलन नहीं
एरर पूछा है क्या?
नहीं, एरर कहाँ पे है?
सर तो सर कोलन
अरे वो अब इतना भी स्मार्ट ना बनो, वो जब सेमी कॉलम हम लोग काटते हैं तो ध्यान दिया करो। और फिर 2 वाले बॉक्स पे देखो कौन सी वैल्यू है, 7 प्लस 5 वाले बॉक्स पर
सेवन
टेन
नाइन्टी
टेन
10
अच्छा हाँ
टेन
प्लस 1 वाले बॉक्स पर
14,
ऐसा इंटू थ्री है।
थ्री
3 इंटू 3,
इंटू है सर।
थ्री
तो इंटू कर दो पहले 37,
थर्टी थर्टी
37,
थर्टी सेवन।
37, फिर ये एनालाइज करो देखो।
अरे यार दिमाग पता नहीं कहाँ घूमने निकल गया।
3 टाइम्स।
हाँ, write the output of the following segment और how many times the loop will be executed.
Sir loop will be executed 3 times.
हाँ तो देखो यहां से 5 से 20 तक चल रहा है, अपडेट देख लो कितना हो रहा है, 5 5 अपडेट हो रहा है, तो 5 3 जा 15, और 5 4 जा करोगे तो 4 बार नहीं हो जाएगा
फिफ्टीन
वही मैं चार ही बार तो होगा।
भाई, फाइव,
लेकिन फाइव से चल रहा है।
फाइव से चल रहा है।
फाइव फोर जा कितना होगा
20,
अच्छा फाइव
20, तो 20 20 के इक्वल नहीं हो जाएगा।
फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी
5 10 15 20, 4 बार चल गया।
हाँ।
अब आउटपुट क्या आ रहा है, तो 5 3 से डिवाइड हो रहा है, 5 3 से डिवाइड हो रहा है नहीं, तो आप एल्स में आओगे, 5 5 से डिवाइड हो रहा है, हाँ हो रहा है आउटपुट।
फाइव टेन फिफ्टीन।
तो सबसे पहले क्या आ गया 5,
तो यहाँ कंटिन्यू की जरूरत तो नहीं थी, पूछ रहा हूँ।
इससे क्या मतलब है तुम देखो। उसके बाद कंटिन्यू क्या करेगा, बिल्कुल जरूरत नहीं थी, कहीं सही कह रहे हो। फिर ऊपर चला जाएगा, अब ये 10 आ गया, सेकंड टाइम चल रहा है, तो 10 इससे डिवाइड हुआ नहीं, 10 इससे डिवाइड हो जाएगा, तो फिर आपका 10 आउटपुट आ गया। फिर कंटिन्यू ऊपर ले गया, अब 10 प्लस 5 15,
फिफ्टीन
फिफ्टीन
अब 15 इससे डिवाइड हो जाएगा, तो ब्रेक से बाहर आ गए,
तीन बार चला,
खाली आउटपुट फाइव टेन आया।
तो, तो आउटपुट सिर्फ 5 और 10 आया।
फाइव टेन
हाँ अब देखो दो बार चला खाली, नहीं
अब चला जाएगा। हाँ
तीन बार,
तीन बार, तीन बार, तीन बार चला, तीन बार चला।
तीन बार।
भाई वो तो हम लोग लूप देख रहे थे ना, लेकिन ब्रेक से बाहर आ गया, ये तो कंसीडर ही नहीं किया था। तो लूप सिर्फ 3 टाइम्स चला है, 3 टाइम्स।
सर का पूरा चलता तो
देखो हाँ पूरा अगर चलता तो चार बार चल जाता। लूप तीन बार कौन कौन सा चला? फाइव चला, टेन चला और फिफ्टीन चला, लेकिन कंडीशन यहां पे ट्रू हो गई ब्रेक वाली, इसलिए निकल गया। और, और
निकल गया।
और सर पूरा अगर चला होता फाइनल वैल्यू, अभी फाइनल एम की वैल्यू क्या होती तो वो ट्वेंटी आती।
हाँ अगर इस लूप से बाहर आते और वो पूछता फाइनल वैल्यू तो ट्वेंटी नहीं ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ट्वेंटी तक तो चल ही जाता ना।
सर नहीं सर, अभी अभी सर अभी तो पंद्रह तक बीस पे आउट हो गया।
क्या? हाँ पंद्रह, पंद्रह पे आउट हो गया तो फिफ्टीन आएगी फाइनल वैल्यू, अगर बाहर प्रिंट कराया गया होता तो।
हाँ तो पंद्रह होगा ना, ये कह रहा हूँ मतलब। हाँ मतलब
एम अगर यहां प्रिंट करा देते तो, तो एम की वैल्यू क्या आ जाती है? फिफ्टीन।
fifteen
देखो <clears throat> इसके बाद जो है m is equal to seven है, n is equal to two, four है, p is equal to two है, और ये calculation में वैल्यू लिख रहा हूं।
seven
देखो m की वैल्यू बोल के बताओ क्या है,
Seven
seven minus bracket
seven minus bracket start हुआ और फिर
Seven by
seven divided by
seven divided by n
four
four
four, और फिर पोस्ट इन पी पोस्ट है तो यानी टू ही बना रहेगा,
पहले टू हो जाएगा।
two
two
into one
into one.
Into और टू से ए माइनस माइनस हो गया कितना हो गया वन,
Into
one
और वन से प्लस वन यहां वन ही रहेगा,
हाँ
one
यहां वन ही रहेगा। अब इसको सॉल्व करो, पहले डिवाइड सॉल्व करोगे तो, तो, तो वन जा जाएगा ना, हाँ ठीक है, और
one
sir four.
Plus और ये इंटू कर दो to, तो थ्री हो गया, और seven minus three four, four output आ जाएगा इसका।
two two four
हटा दें।
हाँ
Yes sir.
फिर उसके बाद जावा एक्सप्रेशन यहां पर आप इस तरीके से लिख दीजिएगा one point zero upon three point zero
point zero लगा
लगा दो यार, जावा में फिर वो मानेगा नहीं ना, इंटीजर पार्ट के लिए दिक्कत करता है। हम जो आता है वो लिखे दे रहे हैं।
मैट डॉट
और मैं dot
Into A into A into A
pow
dot pow
A comma three
A comma three, उसके बाद plus one point
plus
one point zero one point zero slash
four, one point zero divided by four point zero, ये भी ब्रैकेट में कर दो, और into math dot
mat dot pow
pow
pow B comma four
pow B comma four, last में सेमीकॉलन भी लगा दो। तो ये हो गया आपका। तो ठीक है, ये आपका थ्योरी वाला पार्ट,
सर अगर मैट डॉट पाव वाला नहीं यूज करें और B into B.
A into A into A.
हाँ सही है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन वो जावा एक्सप्रेशन का मतलब वो चाहते हैं कि आप प्रीडिफाइंड फंक्शंस ही लिखें। जावा एक्सप्रेशन की बात कर रहा हूं मैं, वो चाहते हैं आप प्रीडिफाइंड फंक्शन यूज करें। ये एक्चुअली कॉपी चेकिंग जब करने जाते हैं हम लोग तो वहां पे बताया जाता है बहुत सारी चीजें जो भी अपडेट होती है, तो वही अपडेट तुमको बता रहे हैं हम।
बाकी एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं क्या क्या थे सॉल्यूशन हम लोग, क्योंकि जैसे दो पार्ट में वीडियो बनाते हैं तो अगली क्लास हम देखेंगे। तो एक आपका ये क्या हो गया, ये टीचर्स, अच्छा ये फंक्शन वाला हो गया, लेकिन इस तरीके से क्वेश्चन नहीं आएगा, ये
विदाउट कंस्ट्रक्टर
टेबल बन के आता है।
हाँ बाकायदे अच्छा वाला क्वेश्चन आएगा। फिर ये स्विच केस में कौन कौन चीज चेक कर ली गई, कंपोजिट नंबर,
और एक वो
स्मॉलेस्ट
स्मॉलेस्ट नंबर, ये बोर्ड का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अच्छा ग्रीनफील्ड में हमेशा आता है, ये वाला, ये वाला ही लेते हैं।
वाला कोर्स में नहीं शायद वाटर वाला क्या है?
नहीं भैया ये राइट हैंड साइड के अपर और डाउन दोनों हैं, यही हैं ही, स्पेस वाले नहीं हैं।
यही है दोनों।
सर ये तो हो
<clears throat> ठीक है, ये हो जाएंगे। और ये भी बोर्ड का क्वेश्चन है, इसीलिए बच्चे कह रहे थे बहुत आसान पेपर आया है।
ये है क्या?
और ये कुछ, हाँ अब देखो मेथड के दो दे दिए हैं यहाँ पर, ठीक है।
कोई मेथड।
नेक्स्ट नेक्स्ट वाला है इलेक्ट्रिसिटी बिल के तरीके से इसको कर दिया जाएगा।
सर ये भी आसान है।
ये आपका जो है दो इंटीजर का लार्जेस्ट, दो कैरेक्टर का लार्जेस्ट, दो स्ट्रिंग का लार्जेस्ट, ये हम लोग करा चुके हैं टेस्ट में। बस
सर वो था क्या जो आप कह रहे हैं, अ, एक क्वेश्चन क्वेश्चन नहीं बताया जो बोर्ड
क्या
सर क्लास हो गई?
का है।
हो गई,
सर ऊपर कीजिए थोड़ा सा सर पेपर एक है।
रुक जाओ।
सेकंड नंबर वाला।